हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ सौरब आज की वीडियो में हम आपको सर्सो के साग से मिलने वाले चार बहतरीन फायदे बताने वाले हैं जिनें सुनकर आप दंग रह जाएंगे सर्दी के मोसम को सबजियों का मोसम माना जाता है क्योंकि इस मोसम में कई तरह की पुष्टिक सबजियों उपलब्ध होती है इनी सबजियों में सर्सो का साग भी सामिल है जिसका सेवन सर्दी के मोसम में सिर्फ खाने का जायका बढ़ाने तक ही सीमित नहीं है दरसल ये स्वाद के साथ साथ सेहत के लिए भी बेहत लाब दायक होता है तो चलिए फिर आशकी वीडियों में हम आपको सर्दीयों में सर्दीयों में सर्सो के साग से मिल लेवाले चार बहतरीन फायदे बताएंगे नमबर वन प्रकासित एक सोध के अनुसार सर्सो के साग के अंदर बिटामिन A, बिटामिन K और एंटी आक्सिडेंट गुन मुझूद होते हैं जो सरीर की रोक प्रतिरोदक छमता को मजबूत करने में काफी मदद कर सकते हैं नमबर टू इसके अतिरिक ये अंटी आक्सिडेंट गुन फिर्दियर रोकों के जोखिमों को कम करने में भी सायोग प्रतान कर सकता है इसके लिए सर्सो के साग को डाइट में सामिल करना तो बनता है नमबर थरी आंखों को सुरक्षिस रखने में भी है कारगर बरती उम्र के साथ साथ आंखे भी कमजोर होने लगती है ऐसे में आखों की कमजोरी को दूर करने में स्तर्सो के साख का सेवन फायदेवन से धूसर रखता है नमबर फॉर मदुमे के जोखिम को कम करने में है साहयक खून में सुगर की मातरा बढ़ने से मदुमे का खतरा हो सकता है जिसके जोखिमों से रखत दिलाने में स्तर्सो के साख का सेवन करना कारगर साबित हो सकता है बैपसाइट पर प्रकासित एक सोध में इस बात का जिकर मिलता है कि इसमें एंटी डाइवेटिक गुन भी मौजूद होते हैं जो रक्त में मौजूद ग्लुकोज की मात्रा को कम करने में मदद कर सकता है इसके लिए मदद में रोगियों को अपनी डाइट में सर्सो के साख को जरूर सामिल करना चाहिए तो दोस्तों ये थे सर्दियों में सर्सो के साख का सेवन करने से मिलने वाले चार फायदे तो अगर वीडियो अच्छे लिए तो वीडियो को एक लाइक और अगर जब चैनल पर पहली बार आरो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल लखना जय हिंजे भारत